लगता है मन ये सोचने जीवन के हर एक मोड़ पे, आधी आधी मिली सारी खुशी, मुस्कुराए ही थे चुप हो गए। जिस घर में आंगन में रहूं उसकी भी हो कर मैं ना हूँ, कैसे कहूँ किससे कहूँ कि मैं इस घर की छोटी बहू।
तुम मेरी मदद करना चाहते हो ना?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल ताऊ जी।
तो मुझ पर से इस जिम्मेदारी का भार उठा लो।
डैडी जी की भी समझ में आ ही गया कि किस पर भरोसा करना चाहिए और किस पर नहीं।
बेटा तू दामाद बाबू से मिली भी नहीं और अब तो वो विदेश चले जाएंगे, इस कारण तुम्हें हमारे साथ चलना होगा।
काश मैं आपको रोक पाती।
तुम अब भी रोक सकती हो।
रुक जाइए।
क्यों बार बार उसकी यादें मेरे दिल पर दस्तक देती हैं? क्यों उसका चेहरा मेरे सपनों में आ जाता है? जब वो और किसी की हो चुकी है तो क्यों मैं उसके ख्यालों को अपने पास रखने का जुर्म कर रहा हूं? क्यों? आप सोई नहीं अभी तक?
कैसे नींद आ सकती है मुझे, ये जानते हुए कि मेरी जिंदगी का फैसला मुझसे पूछे बिना आपने खुद ने कर लिया है। एक बात मेरी ध्यान से सुन लीजिए, मैं आपका फैसला मानने से इनकार करती हूँ। आज तक मैं अपने फैसले खुद करती आई हूँ और आज के बाद भी मैं अपने फैसले खुद करूंगी। मैंने तय कर लिया है कि मैं अमेरिका नहीं जाऊंगी।
ठहरिए, ये आप क्या कर रही हैं? देखिए, मेरी बात पूरी तरह अच्छे से सुन लीजिए। अगर आप ये टिकट्स फाड़ देंगी तो आप अपने हाथों बहुत बड़ा मौका गंवा देंगी।
मौका? कैसा मौका?
ये आप भी जानती हैं और मैं भी जानता हूँ कि आप अपने परिवार से झूठ बोल रही हैं और मैं अपने परिवार से झूठ बोल रहा हूँ, सिर्फ उनकी खुशी के लिए। पर अगर कल उठकर उन्हें सच पता चलता है तो उन्हें बहुत दुख होगा ना। और यही अगर परसों रात को अगर हम वहां चले जाते हैं तो हमें किसी से झूठ नहीं बोलना, किसी के सामने नाटक नहीं करना। आप इस झूठे बंधन से आजाद हो जाएंगी।
और उसके बाद मेरा क्या होगा?
आपकी हर तरह से मदद करूंगा मैं। अगर आप वहीं रुकना चाहती हैं तो वहीं घर का इंतजाम कर लूंगा, या फिर अगर आप वापस आना चाहती हैं तो टिकट्स का इंतजाम कर दूंगा।
टिकट्स का इंतजाम कर देंगे। अरे मैं यहाँ वापस आकर क्या करूंगी? ना तो मैं अपने माँ बाबूजी के घर जा सकती हूँ और ना इस घर में रह सकती हूँ।
मैं आपके इंडिया आने के बाद की लाइफ सेटअप करने में भी मदद कर दूंगा। अगर आपको किसी करियर या बिजनेस में इंटरेस्ट है तो उसमें भी मैं फंड करने के लिए तैयार हूँ।
मेरी पर्सनल लाइफ का क्या?
अगर कल आपकी कहीं और शादी तय होती है तो मैं वहाँ भी आपकी मदद करने के लिए तैयार हूँ। मतलब मैं आपकी तरफ से जाके उन्हें समझाऊंगा कि जितने भी दिन हम एक साथ रहे हैं, हम एक्चुअली एक दूसरे से बहुत दूर रहे हैं। इतना तक कि मैंने आपको आज तक कभी छुआ भी नहीं।
तो क्या इसका मतलब यह है कि देव भैया अभी तक अपनी ड्रीम गर्ल को भूले नहीं है? क्या भौजी को पता है कि देव भैया किसी और से शादी करना चाहते थे और वो लड़की राधिका जी है?
आप जो कुछ कह रहे हैं क्या वो पूरा करेंगे?
हाँ बिल्कुल करूँगा।
आप वादा करते हैं?
हाँ मैं वादा करता हूँ कि मैं जो कुछ भी कह रहा हूँ मैं वही करूँगा। आपने अब तक जो मेरा साथ दिया है ये एहसान एक कर्ज है मुझ पर। इस घर को एक छोटी बहू की जरूरत थी, इस पूरे घर को वो खुशियां आपसे मिली है। आपके इस कर्ज को मैं जिंदगी भर तक चुका नहीं पाऊंगा, और उसके सामने जो मैं कर रहा हूं वो तो कुछ भी नहीं है।
ठीक है, जब मुझे आपके ही भरोसे रहना है तो आप पर भरोसा तो करना ही पड़ेगा।
मैंने हर कदम तुम्हारा आशीर्वाद पाकर आगे बढ़ा है कान्हा। मैं नहीं चाहती हूँ कि वो जाए, लेकिन मैं क्या करूँ, उन्हें रोकने का मुझे कोई अधिकार ही नहीं। काश मैं उन्हें रोक पाती, लेकिन मैं खुश हूँ, मैं उनकी एक झलक देख पाऊंगी। उनकी एक झलक मुझे मेरी पूरी जिंदगी बिताने की शक्ति देगा और यहाँ से दूर जाकर वो और विशाखा एक खुशहाल जिंदगी बिताएंगे।
कोई खुशी खुशी जीवन नहीं बीतने वाला है बिरजू, ये सब एक नाटक है। मैं जानता हूं कि तुझे ये जानकर बहुत दुख हो रहा होगा, लेकिन ये ही सच है। और मुझ में इतनी हिम्मत है ही नहीं कि मैं ये सच सबके सामने ला पाऊं, इसलिए तो ये दिखावा कर रहा हूं।
हमसे भी।
मैं जानता हूं बिरजू कि मुझे तुझे सब कुछ पहले ही बता देना चाहिए था, लेकिन तब मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। सिर्फ इतना समझ में आ रहा था कि मॉम, डैड और दादी माँ खुश रहने चाहिए।
वो तो है देव भैया, पर
अब उनसे भी क्या कहता हूं मैं कि मेरी ड्रीम गर्ल मुझसे प्यार ही नहीं करती और उसकी शादी किसी और के साथ हो गई है। बिरजू, मेरे लिए दादी माँ की खुशी सबसे ज्यादा मायने रखती, और तूने ही तो उन्हें बताने से मना किया था।
पर देव भैया, हमने तो ये भी कहा था कि भौजी को अपना लीजिए। आखिर ये नाटक कितने दिनों तक चलेगा? आज नहीं तो कल उन्हें पता चल ही जाएगा।
इसीलिए तो मैं यहां से चले जाना चाहता हूं, बहुत दूर, ताकि वहां पहुंचने के बाद कोई हमसे पति पत्नी बने रहने की उम्मीद रखे। मुझे माफ कर दे बिरजू, मैं जानता हूं अगर तू मेरी जगह होता तो अपने सबसे अच्छे दोस्त से कभी कुछ नहीं छुपाता, और तूने तो मुझे सब कुछ बताया बिरजू।
छुपाया तो हमने है देव भैया, कहाँ बताया है आपको कि हम आपकी ड्रीम गर्ल से मिल चुके हैं। जब देव भैया को पता चलेगा कि हमने उनसे इतना बड़ा सच छुपाया है तो क्या बीतेगी उनके दिल पर। उनका तो हमारी दोस्ती पर से विश्वास ही उठ जाएगा।
राधिका, जल्दी कर बिटिया।
राधे कृष्ण राधे कृष्ण
बाहर से पापड़ और बड़ियां ले आ।
राधे कृष्ण राधे। मोको सब समझ में आवे है, तू काहे इतनी खुश है, काहे फुदक फुदक कर काम कर रही है। तेरे मन में का चलत है सब खबर रहती है मोको। राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण।
अम्मा जी, आपको कुछ रखवाना है विशाखा के लिए?
तुम्हारी शादी का हार है ना, वो रख दियो देने के लिए विशाखा के वास्ते।
हम तो पहले ही विशाखा को सारे गहने दे चुके हैं। वो हार इन्होंने राधिका के ब्याह के लिए बचा के रखा हुआ है।
ई छोरी भगवान से ब्याह करने का स्वांग रचाए बैठी है, ई के वास्ते काहे उठाए रखने का हार, दे दियो विशाखा को। ई छोरी ई हमारे साथ दिल्ली जाएगी तो का होगा पता है ना तो को। देख लीजो, ऐसा तमाशा करेगी ना ये छोरी वहां पे, हम सब कुछ ना कर पाएंगे।
अम्मा जी, ऐसा कुछ नहीं होगा, आप बिना वजह परेशान हो रही हैं।
ई के होते हुए कोई भी कोई गड़बड़ ना हुई ऐसा भयो का?
ए छोरी, चल वहां जाके खड़ी हो जा, वहां खड़ी हो जा। ई छोरी ने कभी कोई बात मानी है हमरी? अब तो जो करेंगे सो ठाकुर जी ही करेंगे। अब तो सब कुछ उन्हीं के हाथ में ही है। राधे
का हाथ में है ठाकुर जी के अम्मा? ले, क्या कह रही थी ठाकुर जी से?
विशाखा की भलाई के लिए। अब ठाकुर जी के भरोसे ही तो जा रही है विदेश विशाखा। राधिका, जरा कमरे में देख लो, कोई सामान छूट तो नहीं गया?
3 तोले से कम का नहीं लेंगे हम, हाँ कह देते हैं। क्यों जौहरी काका, कितना भारी है ये?
ये 5 तोले का है बहू रानी।
क्या बात है, हम तो यही लेंगे चाची माँ।
क्यों नहीं, पसंद है तो ले लो।
आओ छोटी बहू, बैठो मेरे पास। कल के संस्कार समारोह में तुम कौन सा सेट पहनना पसंद करोगी? बताओ।
जी दादी माँ, आपको जो पसंद हो।
बाकी के डिजाइन भी दिखाइए। अरे देव, तू भी हमारी मदद कर छोटी बहू के लिए गहने चुनने में। भाई मुझे तो ये बहुत पसंद है और इस पर जचेगा भी खूब।
लेकिन ये सेट तो मैंने पसंद किया था। ये सेट मेरी साड़ी के साथ बहुत अच्छी तरह से मैच करेगा। और वैसे भी शायद आप लोग भूल रहे हैं कि सेरेमनी में बड़ी बहू का अच्छा लगना भी जरूरी है।
मृणालिनी, ऐसा क्यों कह रही हो तुम?
अरे जीजी, अगर आपको ये सेट पसंद है तो आप रख लीजिए, मैं इनमें से कोई और पसंद कर लूंगी।
क्यों रे देव, पसंद आई अपनी पसंद की पसंद?
बिरजू, वो दिन गए रे जब मैं भी घंटों आंगन में बैठ के साड़ी गहने देखा करती थी। अब तो आधा घंटा बैठना भी मुश्किल हो गया है।
आप आराम कीजिए दादी माँ, हम हल्दी वाला दूध लेके आते हैं आपके लिए।
ठीक है बेटा। देव
जी
यहाँ।
जी दादी माँ।
मैं देख रही हूँ जब से छोटी बहू आई है तू अपनी इस गर्लफ्रेंड को भूल ही गया है।
कहाँ भूला हूँ दादी माँ, आप तो मेरी बेस्ट गर्लफ्रेंड हो।
अच्छा?
हाँ।
बैठ तो। क्यों इस बुढ़िया को बुद्धू बना रहा है? अगर मैं तेरी बेस्ट गर्लफ्रेंड होती ना तो यूं छोड़ के नहीं जा रहा होता। पता है तेरा वो पहले वाला आइडिया बहुत अच्छा था।
कौन सा?
वही लिव इन वाला।
<laughs>
कम से कम तेरे पास हम सबके लिए वक्त तो होता। क्या सोच के मुस्कुरा रहा है? हाँ? दूसरी गर्लफ्रेंड याद आ रही हैं?
कहाँ दादी माँ।
वैसे तू ऐसा सोच भी नहीं सकता है ना, क्योंकि तूने जिसे प्यार किया उसी से शादी कर ली। और हम जब किसी से प्यार करते हैं ना तो उस इंसान की छोटी मोटी गलतियां भी नज़रअंदाज करते हैं, क्योंकि शादी दो इंसानों का नहीं दो आत्माओं का मिलन है। और जिस शादी में प्यार नहीं वो शादी किस काम की? मुझे खुशी है कि तुम दोनों में इतना प्यार है और भगवान ये प्यार हमेशा हमेशा बरकरार रखे।
देव भैया का दर्द उनके चेहरे पर साफ साफ दिखाई दे रहा है। उनकी शादी में जब प्यार ही नहीं है तो रिश्ता गहरा कहां से होगा? ये प्यार उन्हें सिर्फ राधिका जी ही दे सकती हैं। हमें राधिका जी का सच देव भैया को बताना ही होगा।
और चलो चलो लल्ला, अभी ताला भी लग गया सगरे घर में, चलो जल्दी करो।
चलो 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 जल्दी करो, सामान रखते हैं। अरे राधिका,
कहा राधिका? राधिका मंदिर गई है।
और क्या कर गई है, सीधी बस अड्डे पर ही मिलेगी। चलो चलो जल्दी चलो।
अरे पर ऐसा क्यों किया उसने भाई?
अब मोको क्या पता, मोको कोई बोल के थोड़ी जावे कभी। हाँ गई है मंदिर, वहीं से सीधी आवेगी।
अच्छा चलो सामान रखो भैया और इन्हें लेके बस स्थानक पहुंचो, हम मंदिर होते हुए आते हैं।
राधे राधे राधे, जल्दी करो लल्ला, जल्दी करो।
हाँ
चलो चलो भाई चलो।
हाँ। अम्मा चाबी कहाँ है?
अरे का लल्ला चाबी चाबी, चलो ना।
अरे चाबी दीजिए जरा, खोल के देखना है।
अरे पुरोहित परिवार इंतजार करे, जल्दी चलो जल्दी चलो ना, जल्दी चलो चलो भैया।
चाबी है कहाँ?
ईरा, अरे लल्ला लल्ला,
लाओ।
जल्दी आ जाइएगा।
कौन है? कौन है वहां?
जी बाबूजी, मैं राधिका।
राधिका? राधिका, तुम यहां?
राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण।
अम्मा।
अरे तू अंदर थी, तू तो कह के गई थी कि मंदिर जावे का है। अरे तो बोली का है ना, जब सगरे दरवाजे को ताला मार रहे थे, बोली का है ना।
चलो बेटी, अब तुम्हें दिल्ली जाने से कोई नहीं रोक सकता। जाओ भैया, बस स्थानक जाओ, हम पीछे आते हैं।
राधे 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 कृष्ण राधे।
मैं ताला लगा के आया बेटा।